vaishakh ka itwar kab hai, वैशाख के इतवार का नियम भी बताऊंगी, वैशाख के इतवार में प्रसाद किस तरह का बनता है।
हेलो एवरीवन,
Everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर दे ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बात करूंगी vaishakh ka itwar kab hai, वैशाख के इतवार का नियम भी बताऊंगी, वैशाख के इतवार में प्रसाद किस तरह का बनता है, पहले नियम मैं बता देती हूँ।
ये सबसे वो भी मैं बताऊंगी।
तो किसी भी पूजा करने का नियम यही होता है कि उससे एक दिन पहले नहा खाए किया जाता है। तो इसमें भी आपको एक दिन पहले नहा खाए करना होगा। जी हाँ, अगर इतवार इतवार कर रही हैं तो शनिवार को आपको नहा खाए करना होता है। नहा खाए के रोज़ पूरी तरह से स्वच्छ होना होता है, बाल धोना होता है, नाखून काटना होता है और ब्रश नहीं यूज़ किया जाता है। इसमें दतमन का यूज़ करें। आम का दतमन मिल जाए तो बहुत अच्छा, नहीं मिलता है शहर में तो किसी भी दतमन से आप मुँह धो सकते हैं। उसके बाद खाने की अगर बात करूँ तो सेंधा नमक का यूज़ होता है, इसमें उसना नहीं खाया जाता है, अरवा ही खाया जाता है। उसके बाद जी हाँ, नेक्स्ट डे होता है पूजा। छठ इतवार का पूजा किया जाता है। वैशाख का इतवार बहुत लोग बैठाता है, सौंपता है। जी हाँ, छः महीना का जो अगहन में स्टार्ट करते हैं उसको वैशाख में बैठाया जाता है। तो इसमें बहुत लोग जो है वो सिर्फ नैवेद्य निकालते हैं, जी हाँ, प्रसाद निकालते हैं और खीर बना के, इसमें प्रसाद खीर का ही होता है और बहुत जगह चीनी का खीर बनता है, बहुत जगह गुड़ का बनता है। तो हमारे यहाँ गुड़ का बनता है और बहुत लोग चीनी का भी बनाते हैं, जैसे कि मेरे मायके में है वो चीनी का बनता है वहाँ पे। उसके बाद प्रसाद की अगर बात करूँ तो सीजनल जो भी फल होता है बहुत लोग अर्घ देते हैं। तो मेरे यहाँ मेरे ससुराल में अर्घ दिया जाता है सूर्यदेव को। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मैं आई बटन में लिंक लगा दूंगी। जी हाँ, पिछले साल जो मैं कैसे की हूँ, छठ इतवार बैठाई हूँ, उसका लिंक लगा दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको वहाँ से आपको ज़्यादा समझ में आ जाए। और उसके बाद सीजनल फल जो भी है मार्केट में अवेलेबल वो सारा चीज़, और चावल का कचमनिया बनता है इसमें, और जो भी सूप होता है उस पर रखा जाता है। तो मेरे यहाँ दो दो लोग हैं तो दो सूप होता है, तो दोनों लोग उस पर रखते हैं। और पीतल का सूप, जी हाँ, मेरे यहाँ पीतल का है, बहुत लोग बांस के सूप में या चंगेरी में ऐसे करके अर्घ देते हैं सूर्यदेव को, तो हम लोग भी अर्घ देते हैं। अर्घ जो दे, जब अर्घ का टाइम आता है, जी हाँ, बारह एक, बारह से एक के बीच में, बारह बजे के बाद ही सारे लोग छठ इतवार का पूजा करते हैं। तो उस वक्त घर का जो भी जेंट्स है, जी हाँ, घर का कोई भी जेंट्स अर्घ दिलाते हैं। और अर्घ दिलाने के बाद जो भारा होता है, छः महीना का भारा, तो एक पीढ़ी होता है, लकड़ी का तख्ता कह लीजिए या पीढ़ी कह लीजिए, उसी पे रखा जाता है अहिपन लगा के। और उसके बाद जो जेंट्स होते हैं वो पकड़ते हैं और जो पूजा करती हैं, जैसे कि मैं पूजा करती हूँ तो मेरे हस्बैंड है वो पकड़ेंगे और वही बोलते हैं कि छः महीना का भारा उतरा, तो हम लोग बोलते हैं हाँ उतरा। ये पांच बार बोला जाता है। उसके बाद प्रणाम किया जाता है। प्रणाम करने के बाद जो गुड़ का खीर बनता है उसी को खाया जाता है। छठ इतवार में नियम है, और इतवार भी अगर आप करती हैं तो इसमें तेल का यूज़ कभी ना करें। जी हाँ, जहाँ तक हो सके गुड़, जी हाँ, गुड़ का यूज़ करें, मीठा का यूज़ करें, दूध का यूज़ करें। छाना हुआ पकवान छठ इतवार में कभी नहीं खाएं, ये बहुत ही वर्जित होता है। तो खीर बनता है तो वही खीर हम लोग एक बार खाते हैं, सूर्य ढलने से पहले खा लिया जाता है, फिर रात में कुछ नहीं खाया जाता है। और अब मैं आप लोग को बता देती हूँ कि छठ इतवार कब है। जी हाँ, छठ इतवार जो वैशाख का इतवार है वो दो इतवार पड़ने पड़ रहा है, वो शुक्ल पक्ष में। जी हाँ, हम लोग इजोरिया में बैठाते हैं तो शुक्ल पक्ष का दो इतवार है। एक है 23 अप्रैल को, जिसमें आप पहला इतवार कर सकते हो, और भूल बस छूट गया हो आप लोगों का तो आप लोग उसको 30 अप्रैल को कर सकते हो। तो ये दो इतवार है जिसमें आप लोग इतवार बैठा सकते हैं। अगर आप लोग का कोई भी क्वेश्चन हो इस व्रत से रिलेटेड, जी हाँ, तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को आंसर भी करूँगी और जहाँ तक पॉसिबल हो वो बताऊँगी।
और।
और, और, और एक बात और बताऊंगी, इसमें जो कपड़ा पहन के हम लोग पूजा करते हैं, छठ इतवार में जो कपड़ा पहन के पूजा करते हैं, उस वो कपड़ा जो होता है वो छठ, जो छठ स्टार्ट करते हैं कार्तिक का छठ, वही कपड़ा पहन के हम लोग बैठाते हैं। तो पहले उठाते भी अगहन का इतवार जो होता है उठाते हैं वही साड़ी में, और उसके बाद उसको बैठाते हैं वही साड़ी में। आप वीडियो में भी देख लीजिएगा। उसके बाद नॉर्मली उसको यूज़ करने के लिए हम लोग निकाल देते हैं, जिसको बहुत जगह पालट बोलते हैं, साड़ी बोलते हैं, पूजा का साड़ी बोलते हैं, तो ये नाम दिया जाता है। बहुत जगह अलग-अलग नियम होता है, तो हमारे यहाँ ये नियम है और हमें जो नॉलेज है वो मैं आप लोगों को बताई, जो मैं करती हूँ वो बताई। तो आप लोग को हमारा ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep.